नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही channel share market with Pratik में। आज मैंने आपके लिए एक ऐसा शेयर लेके आया हूँ जो बहुत ही दिग्गज कंपनी का शेयर है और इसने काफ़ी अच्छी तरीके से सालों साल कंटिन्यूस कंसिस्टेंस आपको प्रॉफिट दिए हैं। बट अभी वो टाइम आ गया है कि हमें इस शेयर में अपनी होल्डिंग बढ़ानी है या घटानी है। बाकी सब चीज़ें मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा और आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि प्राइस एक्शन कैसे काम करता है। देखिए, कल मैंने एक ओएनजीसी के ऊपर एक वीडियो बनाया था और मैंने उसमें साफ-साफ बताया था कि ओएनजीसी में क्या हो सकता है और ओएनजीसी में गिरावट होगी या नहीं होगी, तो आज आपने देख लिया होगा। और ऐसे ही मैंने आईसीआईसीआई पे भी बनाया था कि इसमें गिरावट हो सकती है एक दिन पहले, और अभी देख लीजिए आप आईसीआईसीआई कहाँ पे है, आईसीआईसीआई में गिरावट हुई है कि नहीं हुई है। भले ही एक रुपये की हुई है, मगर आज आठ से नौ रुपये गिरा था, उसके बाद फिर उसने रिकवर कर लिया, मगर ये फिर से नीचे जाएगा। ये लोगों को ट्रैप कर रहा है अभी। एक्चुअली जितने भी मैक्सिमम शेयर है ना, वो अभी हाई लेवल पे चल रहे हैं और यहाँ से वो ट्रैप ही करेंगे आपको। तो ऐसे अच्छे अच्छे और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और जो भी आपके कमेंट्स हो आप कमेंट्स बॉक्स में डाल सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं शेयर के बारे में, फंडामेंटल देख लेते हैं। पहले मैं जिस शेयर की बात कर रहा हूं उस शेयर का आपको पहले मैं आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाना चाहता हूं। प्रमोटर्स की होल्डिंग इसमें देखिए ईयर ऑन ईयर वाइज घट तो रही है नो डाउट, बट 70 प्लस है। अब देखिए मार्च 2021 में 70.92 की होल्डिंग थी, इन कंपैरिजन टू जून 2020 ये थोड़ी सी घटी है, बट है अभी भी 70 के ऊपर ही। और अगर एफआई की होल्डिंग आप देखेंगे तो जून 2020 से जो 3.28 की थी वो बढ़ के 3.88 की हो गई है, और डीआई की जो 6.66% की होल्डिंग थी वो बढ़ के 7% की हो गई है। और वहीं रिटेलर्स, रिटेलर्स की जो होल्डिंग थी 19.09% की, वो घट के हो गई है एट, 18.2% की। तो रिटेलर्स की यही प्रॉब्लम होती है कि वो लॉन्ग जा नहीं पाते हैं और उनके हाथ शेक कर जाते हैं। बट अभी इसमें क्या करना है वो मैं आपको बताऊंगा। आरओसी आप इसका देखिए consistent wise year on years कितनी दमदार कंपनी है, 36%, मतलब 25 से ऊपर का ही लगभग एक ही बार और अठारह परसेंट रहा है। आप मार्च 2021 में देखिए 26 का और 2020 में 23% का, क्या ज़बरदस्त है। बस इसका ये है कि डेटा डेज इन्होंने घटाए हैं, बट इस साल थोड़ा सा बढ़ गया है पिछले साल की तुलना में। इसमें जो चिंताजनक विषय है इसका इन्वेंट्री टर्नओवर। इन्वेंट्री टर्नओवर मैं हमेशा बोलता हूँ आप देखा करिए किसी भी कंपनी का, क्योंकि जब माल बिकेगा ही नहीं तो प्रॉफिट कहाँ से आएगा। अभी भले ही वो प्रॉफिट दे रहे हैं, बट आने वाले टाइम में प्रॉब्लम कर सकता है। नेट कैश फ्लो ठीक ठाक है, 4 करोड़ का मेंटेन कर रहे हैं, बट इस, इसका टोटल एसेट देखिए ईयर ऑन ईयर वाइज बढ़ता ही जा रहा है, क्या मतलब ज़बरदस्त है। और सबसे अच्छी बात बोरोइंग्स, बोरोइंग्स देखिए घट रही है बोरोइंग्स।
ठीक है, आगे आगे बढ़ के मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए year on year wise 2010 से 2021, अब नेट प्रॉफिट देखिए 38 करोड़ से शुरू हुआ था और 292 करोड़। क्या ज़बरदस्त कंपनी है। आप चाहे तो क्वार्टर वन क्वार्टर वाइज भी देख सकते हैं, जून 2018 से देखिए मार्च 2021 तक जो 46 करोड़ का था वो अब हो गया है 102 करोड़ का प्रॉफिट। तो क्या ज़बरदस्त कंपनी है। मैं बात कर रहा हूँ रिलैक्सो फुटवेयर की। 26,390 करोड़ की कंपनी है और करंट प्राइस 1000 के प्लस ही चल रहा है। ठीक है, स्टॉक पी जो आप देखेंगे तो 90 की है और जबकि इंडस्ट्री पी जो है 40 की है। तो नो डाउट अच्छे शेयर महंगे ही मिलते हैं। और रिलैक्सो क्या करता है आपको पता है, canvas shoes, sports shoes, sandals, school shoes, ये जितने भी सेगमेंट है उसमें ये ज़बरदस्त है। उसके ब्रांड भी आप जानते हैं, रिलैक्सो, स्पार्क्स, फ्लाइट और बहामास, ये काफ़ी फेमस ब्रांड्स बन चुके हैं आज की डेट में और इसी वजह से इसने डेंट मारा है अच्छा खासा बाटा पे। अब आ जाइए चार्ट पे, क्योंकि चार्ट सब कुछ बताएगा आपको, आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। एक्चुअली कि रिटेलर्स की प्रॉब्लम ये होती है ना कि बस उनको, अब जैसे मैंने बता दिया ये फंडामेंटल वाइज की शेयर की फंडामेंटल वाइज तो ठीक ठाक चल रहा है, इसमें ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, डेट भी नहीं है इस कंपनी के ऊपर, ऑलमोस्ट डेट फ्री है, तो अब क्या करें। तो उनको ये बताया जाता है टीवी वाले को के हिसाब से और कई यूट्यूबर्स के हिसाब से भी कि ले लो और भूल जाओ। तो किसी भी शेयर को आप लेके भूल जाओगे ना तो आने वाले 10 से 20 साल में क्या होने वाला है आपको नहीं पता, क्या ट्रेंड होगा, क्या फैशन स्टाइल होगा उस समय, आपको कुछ नहीं पता है। और आप अगर इतने समय के लिए भूल जाओ तो मुझे नहीं लगता आप, बहुत ही रेयर कुछ शेयर्स होते हैं, बहुत रेयर कंपनी, आप खुद देख लो निफ्टी फिफ्टी में नाइन्टीज़ में जो कंपनी थी, आज क्या उनमें से 5 कंपनी भी नहीं होंगी मुश्किल से। नाइन्टी निफ्टी फिफ्टी में जो 50 कंपनियां थी 90 से अभी 2021 में, उसमें से 5 कंपनियां भी आप निकाल लो तो बड़ी मुश्किल से निकलेंगी। तो मतलब वो सारी कंपनियां कहाँ चली गई। तो निफ्टी फिफ्टी के जब शेयर्स नहीं रह पाते हैं इतने दिग्गज शेयर, तो फिर आप कैसे अपना मतलब इतने साल के लिए इन्वेस्ट कर सकते हो। तो आपको प्राइस एक्शन और प्राइस को हर समय देखते रहना पड़ेगा। मैं नहीं बोला डेली देखो, हर घंटे देखो, वीकली मंथली आपको चेक करना ही पड़ेगा, नहीं तो आप बहुत बड़े लॉस में जाएंगे। ये मार्केट है, ये कोई चंदा या फिर कोई गैम्बलिंग का वो धंधा नहीं है कि जहाँ आप आए और कमा लिया। आप जो जितने यूट्यूबर्स में देख लेते हो कि हाँ ये करोड़पति बना देगा, ये ये बना देगा, बना देगा, बट आपको चेक करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए प्राइस एक्शन पे देखते हैं। ये मैंने वीकली का चार्ट लगा रखा है रिलैक्सो का, और वीकली में मैं आपको कुछ चीज़ दिखाना चाहता हूँ कि आप ये देखिए, ये जो मैंने इसकी जो ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखी है वीकली की, मैं आपको पहले मंथली का दिखा देता हूँ। मंथली व्यू से आपको ये क्लियर हो जाएगा कि ये कहाँ जाएगा। अगर हम मंथली पे जाएं मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, ये मंथली आ गया। मंथली आप देखिए, ये शेयर, ये पिंक वाली जो लाइन है 2019 से इसने अपनी एक जर्नी अच्छी खासी ऊपर स्टार्ट की और यहाँ से उसने सपोर्ट लेने की यहाँ पे इसी वाली लाइन पे अगर सपोर्ट लेता तो इसको यहाँ पे आना चाहिए था, बट इसने एक नई ट्रेंड लाइन को फॉलो करते हुए आगे बढ़ गया ये। और ये देखिए, ये ब्लैक वाली लाइन, ब्लैक वाली लाइन को फॉलो करते हुए आगे गया, बट इसने फिर से नई ट्रेंड लाइन को फॉलो कर लिया, ग्रीन वाली ट्रेंड लाइन को। आप समझ रहे हैं प्राइस कितना स्टीप जा रहा है। कभी भी अगर लंबा शेयर को जाना है तो उसको आप ये ध्यान रखिए कि शेयर को एक एंगल में जाना होता है तभी वो लॉन्ग जा सकता है, अगर वो लॉन्ग उसको जाना है तो। बट ये तो उस एंगल में जा ही नहीं रहा है। तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि कभी ना कभी ये अपने इस बार अगर इसको फॉलो करना है लंबा तो इसको इस लाइन पे आना पड़ेगा या फिर इस लाइन पे आना ही पड़ेगा, ठीक है। तो वीकली में भी ये आपको दिख रहा है कि ये अभी भी क्या है, इस वाली trend line, green trend line के ऊपर जाके इस पे सपोर्ट लेके इसको इस पे अच्छे से सपोर्ट लेके जा रहा है। तो अगर इस पे भी अगर सपोर्ट लेके जा रहा है, ये देखिए प्राइस ने यहाँ पे यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, नीचे आया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, ऊपर गया, फिर ब्रेक करके इसको, फिर यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया और ऊपर जाके इसने ब्रेक कर दिया और कितनी बड़ी बड़ी कैंडल के साथ ब्रेक किया है। ये जो आपको जो पैटर्न दिख रहा है, ये वाला ग्रीन और रेड कैंडल का, इसको बेरिश हरामी पैटर्न भी कह सकते हैं। पूरा बेरिश हरामी नहीं है क्योंकि वीक पूरा नहीं हुआ है, बट फिर भी क्या है, ये मैक्सिमम बेरिश हरामी ही है। तो यहाँ से बेरिश हरामी का मतलब होता है कि प्राइस नीचे आएगा। अब कितना नीचे आएगा वो देख लेते हैं वन डे पे चल के। आप जब वन डे पे देखेंगे तो आपको और क्लैरिटी मिल जाएगी कि प्राइस ये कहाँ जाने की कोशिश कर रहा है। देखिए प्राइस ने यहाँ से रेजिस्टेंस लिया, नीचे आया, सपोर्ट लिया और इस वाली ट्रेंड लाइन पे जो ग्रीन वाली है सपोर्ट लेके ऊपर गया और फिर यहाँ पे देखिए यहाँ से फिर ये नीचे आ रहा है। इस वाली कैंडल को इस वाली कैंडल ने पूरा इंगल्फ कर लिया है और उसके बाद इसको और तोड़ता हुआ प्राइस नीचे आ गया है। तो प्राइस काफ़ी वीकनेस शो कर रहा है। नो डाउट इतनी वीकनेस नहीं रह गई, फिर भी वीकनेस शो कर रहा है। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ से शायद बाउंस बैक भी कर सकता है थोड़ा सा, फिर नीचे आएगा, क्योंकि सीधा प्राइस ऐसे ऐसे धड़ाम नहीं हो सकता है। तो प्राइस थोड़ा बाउंस बैक करके फिर नीचे आएगा, फिर बाउंस बैक करके नीचे आएगा। नो डाउट मुझे ऐसा लग रहा है कि ये 950 के रीजन में आने की कोशिश कर रहा है और यहाँ से सपोर्ट लेके फिर बाउंस बैक करेगा, क्योंकि लॉन्ग टाइम में अगर इसको जाना है अच्छे सपोर्ट के साथ तो मुझे लगता है इसको इस वाली ट्रेंड लाइन पे या फिर इस वाली ट्रेंड लाइन पे कभी ना कभी आके अपने प्राइस को फॉलो करते हुए आगे जर्नी अपनी कंप्लीट करनी पड़ेगी। तो आशा करता हूँ मेरे द्वारा दिया गया मेरा जो व्यू है आपको अच्छा लगा होगा, कुछ नॉलेजेबल रहा होगा। और प्लीज़ आप भी प्राइस एक्शन को समझिए, सीखिए, जिस तरीके से मैं बताता हूँ उसको नोट डाउन करिए और प्राइस के लेवल जो मैं देता हूँ आप उसको चेक करिए, आपको कहीं ना कहीं उससे कुछ सीखने को मिलेगा। मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Hope to see in my next video. Bye bye.